जय हिंद, नमस्कार साथियों, physical education Fiza के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम राजेश कुमार है। साथियों, आज हम लोग कुल महत्वपूर्ण 50 एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। जो क्वेश्चंस हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। आगामी जो भी एग्जाम्स होने वाले हैं उसमें इस मॉडल पेपर से श्योर है कि आपको क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के प्रथम महासचिव बने। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के प्रथम प्रेसिडेंट कौन, महासचिव कौन बने? तो ये बने थे पियरे डी कुबर्टिन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2021 का कौन सा ओलंपिक है? 2021 में जो ओलंपिक हुए, 2020 में जो होने वाले थे कोरोना के कारण नहीं हुए, 2021 में हुए, तो ये कौन से क्रम का ओलंपिक था? तो ये 32वें क्रम का ओलंपिक था, जो कहाँ पे होने वाले थे? टोक्यो जापान में होने वाले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, 31वें ओलंपिक खेल 2016 कहाँ आयोजित हुए? 2016 में जो इकतीसवें नंबर का जो ओलंपिक था ये कहाँ पर आयोजित हुए थे? तो रियो दी जेनेरियो ब्राजील में आयोजित हुए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, 28वें ओलंपिक खेल 2004 कहाँ पर आयोजित हुए? तो 28वें ओलंपिक खेल 2004 जो आयोजित 2004 में आयोजित हुए थे, तो ये एथेंस यूनान में आयोजित हुए थे। Okay, next question dear friends, प्रथम ओलंपिक खेल 1896 एथेंस में कितने देशों ने भाग लिया? 1896 में जो प्रथम ओलंपिक खेल हुए थे उसमें कितने देशों ने भाग लिए थे? तो इसमें 13 देशों ने भाग लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, 28वें ओलंपिक खेल 2004 एथेंस में कितने देशों ने भाग लिया? 28वें नंबर के ओलंपिक खेल कब हुए थे? 2004 में हुए थे और कहां पर हुए थे? एथेंस में हुए थे। कितने देशों ने भाग लिया था? तो ये भाग लिया था 202 देशों ने भाग लिया था। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, महिलाओं को ओलंपिक में भाग लेने की अनुमति कब मिली? महिलाओं को ओलंपिक खेलों में भाग लेने की जो अनुमति थी वो कब मिली? तो ये मिली है उन लोगों को, महिलाओं को 1900 में पेरिस ओलंपिक में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिर को आगे पीछे दाएं बाएं घुमाना निम्न में क्या है? सिर को, अपने हेड को क्या करना है? आगे पीछे दाएं बाएं घुमाना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है बहिर्वर्तन कहलाता है, एवर्सन कहलाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पिट्यूटरी ग्रंथियों को मुख्यतः निम्न भागों में विभाजित किया जा सकता है। पिट्यूटरी जो ग्लैंड होती है उनको निम्न निम्नतः कितने भागों में विभाजित किया जा सकता है? तो दो भागों में विभाजित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डेल्टॉइड मसल्स किस निम्न अंग से संबंधित है? जो डेल्टॉइड मसल्स है वो निम्न में से किस अंग से संबंधित है? तो किससे संबंधित है? पेट की मांसपेशियों से, पीठ की मांसपेशियों से, कंधे के ऊपरी हिस्से की मांसपेशियों से, उपरोक्त सभी। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हुआ कंधे के ऊपरी हिस्से की मांसपेशियों से डेल्टॉइड मसल संबंधित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाइसेप्स की उत्पत्ति निम्न से होती है। बाइसेप्स जो मसल्स होती है उसकी उत्पत्ति निम्न में से होती है। तो देख लेते हैं ऑप्शन, स्कैपुला के ऊपरी हिस्से से, ह्यूमरस के ऊपरी व पिछले भाग से, टीबिया के निचले हिस्से से एंड उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा स्कैपुला के ऊपरी हिस्से से क्या होती है? बाइसेप्स की उत्पत्ति होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्राइसेप्स की उत्पत्ति निम्न में से होती है। जो ट्राइसेप्स की उत्पत्ति निम्न में से कहां से होती है? स्केपुला के पीछे से, स्केपुला के ऊपरी हिस्से से, ह्यूमरस के ऊपरी भाग पर जो मांसपेशी रहती है उसके पीछे भाग से एंड उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर होगा ह्यूमरस की ऊपरी भाग पर जो मांसपेशी रहती है उसके पिछले भाग से। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन, मांसपेशियां निम्न प्रकार की होती हैं। मांसपेशियां निम्न प्रकार की होती, कितने प्रकार की होती हैं कुल मांसपेशियां? तो ये तीन प्रकार की होती है। ओके, कौन कौन सी होती है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शरीर में जिन जगह दो या दो से अधिक हड्डियां आपस में मिलती हैं वह भाग क्या कहलाता है? हमारे बॉडी में जिस स्थान पर दो या दो से अधिक क्या बोलते हैं बोन मिलती हैं वो क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है ज्वाइंट कहलाता है फ्रेंड्स। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, शरीर में संवहनी ऊतक वैस्कुलर टिश्यूज निम्न प्रकार के होते हैं। शरीर में जो संवहनी ऊतक की बात हो रही है, वैस्कुलर टिश्यूज की बात हो रही है, तो निम्न प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? तीन प्रकार के, दो प्रकार के, चार प्रकार के, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा कुल दो प्रकार के होते हैं वैस्कुलर टिश्यूज। नेक्स्ट क्वेश्चन, शारीरिक शिक्षा तनाव की शारीरिक क्रियाओं से उत्पन्न उपलब्धियां हैं। शारीरिक शिक्षा क्या? तनाव की शारीरिक क्रियाओं से उत्पन्न उपलब्धियां हैं जो किसी विशेष लक्ष्य को लेकर चुनी हुई हैं। निम्न कथन किसका है? तो ये कथन है जे एफ विलियम्स जी का एक कथन है। शारीरिक शिक्षा तनाव की शारीरिक क्रियाओं से उत्पन्न उपलब्धियां हैं जो किसी विशेष लक्ष्य को लेकर चुनी चुनी गई हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, शारीरिक शिक्षा उन पूर्ण तजुर्बे व भावों का जोड़ है जो कि व्यक्ति को बड़ी मांसपेशियों की कसरतों में भाग लेकर प्राप्त होते हैं। अंततः ये हमारी वृद्धि एवं विकास करते हैं। निम्न कथन किसका है? तो ये कथन दिया है ब्राउन वेल ने दिया है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 18 नंबर क्वेश्चन आप सभी के लिए, इसका आंसर देना आप सभी को कमेंट बॉक्स में। शारीरिक शिक्षा शिक्षा की विधि का अटूट अंग है। इसका उद्देश्य व्यक्ति को शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, भावनात्मक तौर पर योग्यशाली बनाता है। शारीरिक क्रियाओं का चुनाव इसके उद्देश्य को देखकर किया जाता है। यह कथन किसका है? निम्न कथन किसका है? जेबी नैश का, चार्ल्स बूचर का, कैडिसी का, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका आंसर 18 नंबर क्वेश्चन का आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। Okay friends, next question 19 number, शारीरिक शिक्षा उन पूर्ण तजुर्बे व भावों का जोड़ है जो कि व्यक्ति क्रियाओं के द्वारा ग्रहण करता है। किसके द्वारा ग्रहण करता है व्यक्ति? क्रियाओं के द्वारा ग्रहण करता है। यह कथन किसका है? तो ये कथन दिया है ओ डी ओबेन ओबेन टुफर ने दिया है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शारीरिक शिक्षा व्यक्ति के भीतरी अनुभवों के कारण व्यक्ति विशेष में होने वाले परिवर्तनों के कुल जोड़ को शारीरिक शिक्षा कहते हैं। निम्न कथन किसका है? बहुत ही इंपॉर्टेंट डिफिनीशन है, ये पूछी जा चुकी है एग्जामिनेशन में। तो ये दी है कैडिसी के अकॉर्डिंग। ये क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शारीरिक शिक्षा और प्रशिक्षण का उद्देश्य है शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य उत्पन्न करना और उसका संरक्षण करना। निम्न कथन किसका है? जो डिफिनीशन दी गई है, शारीरिक शिक्षा क्या है और प्रशिक्षण का उद्देश्य क्या है? शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य उत्पन्न करना और उसका क्या करना? संरक्षण करना। यह यह कथन किसका है? तो ये जो कथन दिया गया है डॉक्टर एम सिद्ध लिंगैया के अकॉर्डिंग ये दिए गई है ये डिफिनीशन। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्यालय में शारीरिक शिक्षा का कार्यक्रम कराते समय निम्न बातों का ध्यान रखना चाहिए। विद्यालय में अगर Physical Education का जो कार्यक्रम हम करा रहे हैं तो उसमें निम्न बातों में किसका ध्यान हमें रखना चाहिए? तो स्वास्थ्य संबंधी तथ्यों का ध्यान रखना चाहिए, लिंगीय विभिन्नताएं जो होती है उसको ध्यान में रखना चाहिए, बच्चों की शारीरिक दशाएं जो हैं उसको भी ध्यान रखना चाहिए। Option D is a right answer होगा इस क्वेश्चन का। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। निम्न में से व्यायाम से होने वाला लाभ है। निम्न में से क्या व्यायाम से होने वाला लाभ क्या होता है? तो व्यायाम से क्या-क्या लाभ होते हैं? आत्मविश्वास में वृद्धि, एकदम 100% वृद्धि होती है। स्मृति में वृद्धि, हमारे जो दिमाग है उसमें भी वृद्धि होती है। फिजिकल फिटनेस में वृद्धि, ये भी सही है। उपरोक्त सभी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option D is a right answer होगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, शब्द संसाध-, संसाधन वर्ड प्रोसेसिंग परीक्षण है। शब्द संसाधन वर्ड प्रोसेसिंग प-, परीक्षण है, तो ये क्या है? वर्ड प्रोसेसिंग प्रशिक्षण क्या होता है? बुद्धि परीक्षण, इंटेलिजेंस टेस्ट, अभिवृत्ति परीक्षण, एप्टीट्यूड टेस्ट, उपलब्धि परीक्षण जिसको अचीवमेंट टेस्ट को बोलते हैं, समूह भेद परीक्षण जिसको क्या बोलते हैं, ग्रुप डिस्क्रिमिनेशन बोलते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वर्ड प्रोसेसिंग का, तो इसको बुद्धि परीक्षण कहते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा डियर फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, नियतांश प्रतिदर्श कंस्टेंट सैंपलिंग किसके समान है? तो ये किसके समान होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। स्तरीकृत प्रतिदर्श, स्ट्रेटिफाइड सैंपलिंग, आयोजित यादृच्छिक प्रतिदर्श, ऑर्गेनाइज रैंडम सैंपलिंग, गुच्छ प्रतिदर्श, क्लस्टर सैंपलिंग एंड हिमकंदुक प्रतिदर्श, स्नोफॉल सैंपलिंग। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option C is a right answer, cluster sampling is a right answer होगा फ्रेंड्स। साथियों, अगर आपको हमारी वीडियो प्रेरित करती है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाएं, जिससे Physical Education से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपको सबसे पहले मिले। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे Telegram channel से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप वहां Telegram channel से जुड़ सकते हैं। अगर आप Telegram channel पे सर्च करना चाहते हैं तो physical education Fiza लिख करके आप वहां पे सर्च कर सकते हैं और Telegram channel से जुड़ सकते हैं। वहां पे आपको बहुत सारी बुक, रूल बुक, paper and physical education से रिलेटेड इंफॉर्मेशन आपको मिलती है। सब कुछ आपको यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे आपसे कोई चार्ज नहीं लिया जाता है। तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों में, जिससे फिजिकल एजुकेशन की जो भी स्टूडेंट तैयारी करते हैं उनकी हेल्प हो सके। Okay my dear friends, next question की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। प्रतिदर्श की पर्याप्तता किससे निर्धारित होती है? जो प्रतिदर्श की पर्याप्तता किससे निर्धारित होती है? समष्टि के आकार, संसाधनों की उपलब्धता, निर्णय लेने के लिए चयनित सार्थकता स्तर एवं स्वतंत्रता के अंश। तो इसका जो राइट आंसर होगा, प्रतिदर्श की पर्याप्तता निर्भर करती है, ये निर्धारित करती है किससे? समष्टि के आकार पर निर्भर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी परिकल्पना एक पुच्छ परीक्षण द्वारा जानी जाती है? तो ये जानी जाती है परीक्षण दुश्चिंता में लड़के और लड़कियों के बीच में अंतर को, डिफरेंस को मापा जाता है। परिकल्पना का एक पुच्छ परीक्षण द्वारा मापी जाती है। तो परीक्षण दुश्चिंता में लड़के और लड़कियों के बीच के अंतर को मेजर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संक्रियात्मक चर निम्न में से किसे सूकर बनाते हैं? जो संक्रियात्मक चर की बात हो रही है तो किसे सूकर बनाते हैं? तो ये बनाते हैं सांख्यिकी परिकल्पना को सूकर बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन स्टैटिक्स से हैं, चार पांच क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक मार्गी इनोवा, वन वे इनोवा द्वारा 20-20 छात्रों वाले चार समूहों की उपलब्धियों की तुलना की गई है। यहाँ समूह के भीतर के स्वतंत्र अंश होंगे, तो इसके स्वतंत्र अंश क्या होंगे? तो कुल चार अंक होंगे। दोस्तों जब हम डिस्क्रिप्टिव पढ़ाएंगे आपको रिसर्च, तो वहां पे इन सब क्वेश्चन को एक्सप्लेन किया जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अनुप्रयोगात्मक अनुसंधान का परिणाम होता है। अनुप्रयोगात्मक अनुसंधान का परिणाम क्या होता है? तो ये होता है इनोवेशन होता है, आविष्कार करना, इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो चरों के बीच के सहसंबंध गुणांक करेक्शन कॉन्फिडेंट का मान 0.5 है, इसका आशय है, तो इसका आशय क्या होगा? दो चरों में 50% संबंध है, एक चर में 50% अंतर की व्यवस्था दूसरे में उपस्थित अंतर से की जा सकती है, एक चर में 25% अंतर की व्याख्या दूसरे में उपस्थित अंतर से की जा सकती है। डी, दोनों चरों में 50% अंतर समान है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा option B is a right answer होगा। एक चर में प्रतिशत अंतर की व्याख्या दूसरे में उपस्थित अंतर से की जा सकती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक परीक्षण की अर्ध विभक्त विश्वसनीयता 0.6 है, तब उसे जब जब इसे पूर्ण परीक्षण के लिए बढ़ाया जाएगा तब विश्वसनीयता का मान हो जाएगा। क्वेश्चन पूछ रहा है, एक परीक्षण है कि उसकी क्या अर्ध विभक्त जो विश्वसनीयता उसकी कितनी है, 0.6 परसेंट है, तो इसे पूर्ण रूप से क्या करना, बढ़ाया जाए तब उसकी विश्वसनीयता देखा जाए तो उसका मान क्या हो जाएगा। रिलायबिलिटी की बात हो रही है तो इसका जो मान होगा वो 0.9% हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्तित्व अध्ययन एक प्रकार से है, जो व्यक्तित्व का अध्ययन एक प्रकार से क्या होता है, तो सर्वे एसटीडी, अंतर्वैयक्तिक संबंध अध्यापन, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप एसटीडी, विकासात्मक अध्ययन डेवलपमेंटल एसटीडी एंड कैजुअल कंपैरेटिव अध्ययन, कैजुअल कंपैरेटिव अध्ययन। तो इसका जो राइट आंसर होगा option A is a right answer होगा, survey STD is a right answer friends. Next question, वर्णनात्मक अनुसंधान सम्मिलित नहीं करता। जो वर्णनात्मक अनुसंधान है, जो रिसर्च की बात हो रही है, तो क्या सम्मिलित नहीं करता है? तो सर्वे अध्ययन को, अंतरकौशिक अध्ययन को, विकासात्मक अध्ययन को, एक्स पोस्ट फैक्टो अध्ययन को। तो इसका जो राइट आंसर होगा एक्स पोस्ट पोस्ट फैक्टो अध्ययन को ये सम्मिलित नहीं करता है, बाकी सर्वे अध्ययन को, अंतरकौशिक अध्ययन को और विकासात्मक अध्ययन, इन तीनों को शामिल करता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, विशेष ओलंपिक में प्रतिभागी कौन-कौन होते हैं? जो विशेष ओलंपिक होता है, स्पेशल ओलंपिक की बात हो रही है, उसमें कौन-कौन सम्मिलित होते हैं? तो शारीरिक विकलांगता दृष्टि से विकार लोग, शारीरिक और मानसिक विकलांगता से ग्रस्त बच्चे और वयस्क लोग, उपयुक्त क और ख दोनों, डी अनुभवी लोग। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा, इसमें जो लोग सम्मिलित होते हैं वो मानसिक विकलांगता से ग्रस्त बच्चे और वयस्क लोग इसमें सम्मिलित होते हैं। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने विशेष ओलंपिक स्पेशल ओलंपिक की मेजबानी की? वह कौन सा देश है जिसने जिसने किसकी मेजबानी की, स्पेशल ओलंपिक की मेजबानी की? तो संयुक्त राज्य अमेरिका ने इसकी मेजबानी की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओलंपिक में विभिन्न इवेंट जैसी ओवेंस द्वारा चार पदकों की जीत की बराबरी किसने की? ओलंपिक खेलों में जो विभिन्न टाइप के जो इवेंट्स होते हैं जिसमें जै, जैसी ओवेंस ने चार पदकों की बराबरी किसने की थी? तो ये बराबरी की थी कार्ल मार्क्स ने, इनकी बराबरी की थी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अटलांटा ओलंपिक में क्या चिन्हित है? जो अटलांटा ओलंपिक हुए उसमें क्या चिन्हित है? अठारह सौ, सॉरी, अठारह सौ छियानवे में फर्स्ट हुए थे ओलंपिक और उन्नीस सौ छियानवे अटलांटा ओलंपिक जो सौ वर्ष पूर्ण हुए। ओके फ्रेंड्स, तो पूछा जा रहा है तो क्या चिन्हित है? आधुनिक ओलंपिक, ओलंपिकों की शतक वार्षिकी। एकदम सही answer, first answer is a right answer है इसका। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन, शारीरिक शिक्षा प्रत्येक नागरिक का मौलिक अधिकार है। बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, पूछा जा चुका है क्वेश्चन, कई बार पूछा जा चुका है, KVS, Rajasthan, UP and other state सभी एग्जाम में पूछा जा चुका है। शारीरिक शिक्षा प्रत्येक नागरिक क्या है? मौलिक अधिकार है। यह निम्नलिखित में से किसमें शामिल है? तो ये जो दी गई है डिफिनेशन यूनेस्को के घोषणा पत्र में ये शामिल है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, जरूर राइट डाउन करिए आप सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीन ओलंपिक खेलों में बॉक्सिंग खेल का प्रथम विजेता कौन था? जो प्राचीन ओलंपिक खेल हुआ करते थे उसमें बॉक्सिंग खेल का प्रथम विजेता कौन था? तो ये था ओनोमास्टोन, इसका विजेता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन क्रेस्मर का मिश्रित वर्गीकरण है? निम्नलिखित में से कौन क्रेस्मर का क्या है? मिश्रित वर्गीकरण है। तो मिश्रित वर्गीकरण होता है ये डायप्लास्टिक, इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेल्डन द्वारा किया गया कार्य काया प्रारूप वर्गीकरण क्या है? सेल्डन के द्वारा काया प्रारूप जो बॉडी टाइप जो वर्गीकरण किया गया है तो वो क्या है? तो एंडोमार्फ, मेसोमार्फ, एक्टोमार्फ, इनमें से सभी। तो इसका जो राइट आंसर होगा option D is right answer होगा। सेल्डन के द्वारा दिए गए हैं, शरीर के प्रकार दिए गए हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वाशियोरकर को ठीक करने के लिए निम्नलिखित में से कौन आवश्यक है? क्वाशियोरकर जो रोग होता है उसको ठीक करने के लिए क्या आवश्यक होता है? तो प्रोटीन सबसे ज्यादा आवश्यक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी स्वस्थ वयस्क व्यक्ति के शरीर में कोलेस्ट्रॉल का सामान्य मूल्य होता है। एक स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में कोलेस्ट्रॉल का जो सामान्य मूल्य होता है तो ये होता है 100 एम एल प्लाज्मा में 60 से 100 एम जी। ओके, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एसिटाकालीन स्नायु कोशिकाओं में पेशी कोशिकाओं के साथ संपर्क को एक स्तर पर, स्थल पर अनुमति प्रदान करता है, वह स्थल क्या है? जो एसिटाकालीन स्नायु कोशिकाओं में जो पेशी कोशिकाओं के साथ संपर्क जो एक स्थल पर अनुमति प्रदान करता है वह स्थल क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है साइनोवियल ज्वाइंट कहलाता है। एक ही स्थान पे क्या बोलते हैं सभी कोशिकाएं को जो संपर्क होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, वसा की मात्रा निम्नलिखित में से किसमें काफी होती है? जो फैट की बात होती है तो मात्रा किसमें काफी होती है? तो ये होती है वसा, वसी ऊतक में। तो सॉरी फ्रेंड्स, वसा की मात्रा निम्नलिखित में से किसमें काफी होती है? तो वसा की मात्रा जो सबसे अधिक होती है वसी ऊतक में, इसकी मात्रा सबसे अधिक होती है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन पेशियों की आधारभूत इकाई है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, कौन सी क्या पेशियों की क्या है आधारभूत इकाई की बात हो रही है? तो कोशिकाएं, केंद्रक, मायोफाइब्रिल्स, क और ख दोनों। तो इसका जो राइट आंसर होगा पेशियों में इनकी आधारभूत इकाई कौन सी होती है? तो myofibril is a right answer होगा फ्रेंड्स। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, पेशी तंतुओं में विद्यमान प्रोटीन नाम है। जो पेशी तंतुओं में विद्यमान प्रोटीन का नाम क्या होता है? तो ये होता है एक्टिन और मायोसिन दोनों होते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तंत्रिका ऊतक की आधारभूत इकाई है। तंत्रिका ऊतक की जो आधारभूत इकाई क्या होती है? Cell, protein, neuron and myofibril. Right answer is a neuron होती है। तंत्रिका ऊतक की आधारभूत इकाई क्या है, उसे क्या कहते हैं? न्यूरॉन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बर्न को ठीक करने के लिए निम्नलिखित में कौन आवश्यक है? बर्न वाले जलने को ठीक करने के लिए क्या आवश्यक है? तो इसके लिए आवश्यक होता है वसा, सबसे, सॉरी प्रोटीन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट साथियों, आप सभी लोगों को आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाएं, जिससे आने वाली फिजिकल एजुकेशन से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपको सबसे पहले मिले। साथियों, आप अगर UPTGT, PGT, KVS, NVS, Bihar and other state की जो भी एग्जाम्स की तैयारी करना, कर, करना चाहते हैं या कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है, आपसे कोई चार्ज नहीं लिया जाता है फ्रेंड्स। आप हमारे चैनल पे पड़ी जितनी भी वीडियो है आप देख करके आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं जल्दी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए tata, bye bye, take care, love you all my dear friends, bye bye, best of luck for your examination.